बेल वाली सबजी जो होती है उसके लिए हमें हमेशा तयारी करनी होती है कि बेल को चड़ाना किस पे है बेल के लिए या तुआ हमें मचान बनाना होता है या कोई भी ऐसा प्रोटेक्शन कोई भी ऐसी जगा जहां पे हम अपनी बेल वाली सबजी को उपर फैलाएंगे ये गाउ में बेल वाली सबजी को की बेल को चड़ाने के लिए बड़े बड़े चपपर होते हैं वो बेल वाली सबजी जो है चपपर के उपर ही चड़ती है औ अगर खेतों में जो होती हैं बेल वाली सबजी तो वो नीचे खेत जमीन के उपर एक बेस बनाते हैं उसके उपर जो है हमारे बेल फैलती हैं लेकिन हम रहते हैं शहरों में और हमारे आसपास होती हैं ये दिवारे ये लोहे की दिवारे या फिर सिमेंट की दिवारे तो अग अगर हम अपने बेल वाली सबजी को फलाने के लिए इस तरीके से नेट लगा रहे हैं तो हमें इस चीज का जरूर ध्यान रखना चाहिए कि नेट जो है वो दिवार से या यह स्टील की रेलिंग से जो है हमेशा दूर रहे इसकी वज़ा यह है कि जब तेज धूप पड़ती है तो यह जो लोहे की ग्रिल्स है यह जो स्टील की ग्रिल्स है यह बहुत तेज गरम हो जाती है और फिर हमारे प्लांट्स को भी हाम पहुचाती है हमारा जो हमारे प्लांट्स हैं जो वो गरम हो जाते हैं और जो फ्रूट्स बन रहे होते वो भी खराब हो जाते हैं तो द तो इस पर धूब की तेज कर्मी से इसको ज्यादा नुकसान नहीं पहुँचेगा इसलिए अगर आप भी अपनी बेल वाली सब्जी के लिए नेट लगा रहे हैं तो नेट और पीछे की दिवार का जरूर ध्यान रखिए और उसके बीच में कोई भी गैप लगाई है जिससे थोड़ा सा यह डिस्टेंस में आ जाए यह देखो मेरी नेट और पीछे की जो लो करने के बाद यह उसको फेट देते हैं इस तरीके की चाली को घर पे लाकर भी आप अपने जो है बेल वाली सब्जी के लिए मचान बना सकते हैं यही हमेशा याद रखिए पेल वाली सब्जी के लिए हमें एक ऐसा मचान बनाना होता है जिसमें उसको थोड़ी थंड़क भी मिलती रहे यह नहीं कि वो धूप की तेजी में गरम होके उसकी पत्यां जुलसनी शुरू हो जाए बेल वाली सब्जीयों की अपडेट मैं आपको देती रहूँगी इसमें फ्रूट जब बनेंगे इसकी फल सब्जी सबकी अपडेट आपको मैं अगली वीडियो उसमें देती रहूँगी इसके लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर ले और अगर आप कर चुके हैं तो दिल से थैंक्स मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में बाई